हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपके अपनी YouTube channel Alok motion classes में। स्टूडेंट, आज हम आपके लिए जो आपके CG board का असाइनमेंट है, जो आपका असाइनमेंट टू है सितंबर माह के, है ना, सो उसके आज हम कक्षा दसवीं के विषय विज्ञान के सभी प्रश्नों के उत्तर इस वीडियो पे ले आए हैं, ठीक है। तो आपको इस वीडियो में सभी प्रश्नों के उत्तर मिलने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि वीडियो ही इतनी बेहतरीन तरीके से बनाया गया है आपका आंसर के साथ कि आपको देखकर मजा आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं या टेलीग्राम चैनल सर्च कर सकते हैं Alok Motion क्लासेस, या लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, उसकी मदद से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पास शुरू ही कर देते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ पास देखिए स्क्रीन पर आपको पहला क्वेश्चन दिख रहा है। पहला क्वेश्चन क्या है यहाँ पास, इसको अच्छे से पढ़िए, ठीक है। आणविक आवर्त सारणी में समूह में ऊपर से नीचे जाने पर एवं आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर निम्नलिखित गुणों में किस प्रकार परिवर्तन होता है, ठीक है। सबसे पहले आयनन विभव में बताना है, फिर इसके बाद बताना है आपको संयोजकता में, फिर इसके बाद परमाणु आकार में, फिर इसके बाद विद्युत ऋणात्मकता में, ठीक है। तो यहाँ पास देखिए आपका यहाँ पास आंसर दिए गए हैं। सबसे पहले देखिए क्या है आयनन विभव, ठीक है। तो आयनन विभव का कहां से कहां तक है, यहां से यहां तक है, ठीक है। तो आपको बढ़िया से लिख लेना है। क्या है इसमें देखिए, वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर परमाणु त्रिज्या क्रमशः बढ़ने के कारण आयनन विभव के मान में कमी होती है। आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर आयनन विभव का मान बढ़ता है, क्योंकि परमाणु संख्या बढ़ने के साथ साथ नाभिकीय आकर्षण बढ़ता है, ठीक है। सो यहां से यहां तक आपको लिख लेना है। फिर इसका जो दूसरा है क्या था, संयोजकता, ठीक है। तो यहां से यहां तक आपका संयोजकता है। तो देखिए क्या है संयोजकता, आवर्त सारणी के दूसरे आवर्त में हाइड्रोजन के सापेक्ष तत्वों की संयोजकता एक से चार तक बढ़ती है, फिर वो शून्य तक घटती है, ठीक है। सो यहां से यहां तक आपको लिख लेना है। फिर इसके बाद है क्या, परमाणु आकार। तो यहाँ पास परमाणु आकार में क्या होता है देखिए, तो यहां से आपको परमाणु आकार में लिखना है, समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु का आकार बढ़ता है, ठीक है। आवर्त के बाएं से दाएं जाने पर परमाणु आकार घटता है, ठीक है। तो ये आपको लिख लेना है। फिर क्या है, विद्युत ऋणता। तो यहाँ पास आपको विद्युत ऋणता यहां से यहां तक आपको लिखना है, ठीक है। क्या है?
विद्युत ऋणता का मान वर्ग में नीचे आने पर कम हो जाती है और आवर्त में दाई ओर जाने पर मान में वृद्धि होती है। तो यहाँ से यहाँ तक आपको लिख लेना है, ठीक है। सो यहाँ पास ये आपका हो गया पहले क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पास प्रश्न क्रमांक दो है, यानी क्वेश्चन नंबर टू है। क्या है देखिए, सौर कुकर के उपयोग के लिए अवतल, समतल और उत्तल में किस प्रकार के दर्पण सबसे अधिक उपयुक्त हैं और क्यों? तो यहाँ पास इसका आंसर आप देख सकते हैं, छोटा सा ही आंसर है, ठीक है। तो यहाँ देखिए क्या है, सौर कुकर में समतल दर्पण सर्वाधिक उपयुक्त होता है क्योंकि यह प्रकाश की सब की सभी किरणों को वांछित स्थान की ओर परिवर्तित कर देता है, ठीक है। तो ये आपको आंसर इसका लिख लेना है, ठीक है। फिर इसके बाद दूसरे का बा है, क्या है, सौर पैनल के कोई दो उपयोग लिखिए। तो यहाँ पास आपको सौर पैनल के कोई दो उपयोग लिख दिए गए हैं। तो यहाँ पास आपको बड़े ही बेहतरीन तरीके से आंसर दिए गए हैं। देखिए सौर पैनल के उपयोग निम्नलिखित है। पहला है, सौर पैनल में कोई गतिशील पुर्जा नहीं है, ठीक है, इसका रख रखाव सस्ता होता है, तो ये हो गया। फिर इसके बाद क्या है दूसरा इसका, इन्हें मतलब सुदूर तथा अगम्य स्थानों में स्थापित किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक आपको बढ़िया सा लिख लेना है। आप देख सकते हो कि कितने बेहतरीन तरीके से इसका आंसर आपको लिखा गया है, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आपके सभी कक्षा के और सभी विषय के वीडियो अपलोड कर दिए हैं। आपको चैनल पे जाके मिल जाएगा या प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, तो वहां से आप देखिएगा। सो यहाँ पास देखिए प्रश्न क्रमांक तीन है, मेंडलीफ के आवर्त सारणी की कोई चार उपलब्धियां लिखिए। तो यहाँ पास देखिए इसका उत्तर है क्या है, पहला उपलब्धियां क्या है, तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते क्रम में वर्ग में रखा जाना, ठीक है। फिर इसके बाद दूसरा उपलब्धियां क्या है, हाइड्रोजन को सारणी में ऊपर सबसे अलग रखा गया, ठीक है। फिर इसके बाद तीसरा है यहाँ पास सारणी में कुछ रिक्त स्थान छोड़े गए क्योंकि मेंडलीफ का मानना था कि भविष्य में नए तत्वों की खोज होगी। फिर इसके बाद ये चौथा उपलब्धि है, उन्होंने नए तत्वों के रासायनिक संरचनाओं की भविष्यवाणी की थी, ठीक है। तो यहां से यहां तक आपको इसका चारों उपलब्धियां बढ़िया अच्छे से लिख लेना है। फिर इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, प्रश्न क्रमांक चार है का आठ, ठीक है, अनुवांशिकी के जनक कौन है? तो यहाँ पास इसका उत्तर है, आप यहाँ से देख सकते हैं, अनुवांशिकी के पिता अर्थात जनक ग्रेगर जॉन मेंडल हैं। मेंडल ने 1900 ईस्वी में लक्षणों के विकल्प में वंशागति के लिए अपने नियम को प्रस्तुत किया था, ठीक है। तो यहां से यहां तक आपको इसका आंसर लिख लेना है। फिर इसके बाद प्रश्न क्रमांक चार का जो बा है, क्या है, मनुष्य में लिंग निर्धारण की प्रक्रिया का केवल आरेख चित्र बनाइए, ठीक है। तो यहाँ पास उसने केवल आरेख चित्र बनाने के लिए बोला है।
तो यहाँ देखिए आप इसका आरेख चित्र यहाँ बना देंगे, यहाँ से यहाँ तक आप इसको देख लीजिए अच्छे से और वीडियो को बढ़िया सा रोकिए और बढ़िया सा चित्र बनाइए ताकि अच्छा सा नंबर मिले, ठीक है। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन पे चलते हैं, वीडियो को रोककर आप लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पास इसका अगला क्वेश्चन है, क्या है, क्वेश्चन नंबर फाइव का आ है, ठीक है। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं क्या है क्वेश्चन, गाय की एक प्रजाति जेबा गर्मी में रहने के लिए अनुकूलित है, एक और प्रजाति साहीवाल साल भर में दो बीस हजार लीटर दूध देती है। अंगुस नामक एक अन्य प्रजाति का शरीर सुदृढ़ है। छत्तीसगढ़ में किसी गाय से ज्यादा दूध प्राप्त करना हो तो इसमें किन गायों का संकरण करना होगा? तो यहाँ पास देख सकते हो इसका आंसर ये है। तो यहाँ पास आपको अंगुस सुदृढ़ शरीर वाला इनके बीच ही संकरण कराना होगा, ठीक है। तो ये वाला आपको आंसर यहाँ से यहाँ तक लिख लेना है, ठीक है, पूरा यहाँ से यहाँ तक। फिर इसके बाद देखते हैं इसका अगला क्वेश्चन, प्रश्न क्रमांक पांच का वह है, मेंडल ने अपने प्रयोगों हेतु मटर पौधे का चुनाव ही क्यों किया, कोई दो प्रमुख कारण लिखिए। तो यहाँ से यहाँ तक आपको देखिए इसका प्रमुख दो कारण है। मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए मटर के पौधे का चयन किया, निम्न कारण से किया। देखिए पहला है, एक वर्षीय पादप होने के कारण कम समय में अनेक पीढ़ियों का अध्ययन किया जा सकता है, ये पहला कारण है, ठीक है। फिर इसके बाद ये दूसरा है, यहाँ पास देखेंगे ये है दूसरा, द्विलिंगी पुष्प होने के कारण स्वपरागण के द्वारा संयुग, संयुग्मी पादप अथवा शुद्ध वंशक्रम सरलता से प्राप्त किया जा सकता है, ये है आपका दूसरा कारण, ठीक है। सो यहाँ से बढ़िया आपको ये लिखना है, फिर इसके बाद ये लिख लेना है, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पास हमने शायद सभी क्वेश्चन के आंसर कर लिए हैं, ठीक है। तो आपके कक्षा दसवीं के विषय विज्ञान में पांच क्वेश्चन थे, हमने पांचों क्वेश्चन के आंसर कर लिए हैं। उम्मीद करता हूं कि आपने भी सभी क्वेश्चन के प्रश्न उत्तर कर लिए होंगे और आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि हम इसी तरह हर साल वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं, तो सब्सक्राइब तो बनता है। मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आपको telegram में कमेंट करना होगा, क्या V I one zero zero two, ठीक है, V I one zero zero two Telegram में जाके आप कमेंट करते हैं तो आपको इसका पीडीएफ मिल जाता है, ठीक है। सो मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय।